जब सावन का महीना चल रहा था तो उनके चार्जशीटेड पिताजी जो bihar को लूट कर सत्ता में बैठे थे वो मटन खा रहे थे, और आजकल उनका बेटा जो चार्जशीटेड है आजकल वो हेलीकॉप्टर में मछली खा रहा है नवरात्रा में। अब समझिए सनातन विरोधी कैसे है। अरे हम लोग तो ये समझते थे कि लालू प्रसाद जी का परिवार ना मटन खाने वाला है ना मछली खाने वाला है, ये तो चारा खाने वाला था, ये मछली और मटन पे कैसे आ गया। प्रभु श्री राम साढ़े पांच सौ वर्षों तक से इंतजार कर रहे थे। आज संकल्प लिया है मैनिफेस्टो के माध्यम से कि हम तीन करोड़ और गरीबों का घर बनाएंगे। चार करोड़ घर जब प्रधानमंत्री जी दे रहे थे तो अयोध्या में प्रभु श्री राम भी टेंट में बैठकर इंतजार कर रहे थे कि कोई भगीरथ आए और हमको भी टेंट से निकालकर भव्य राम मंदिर में ले जाए। इसके लिए भी धन्यवाद देना चाहते हैं। और गरीब कल्याण का लगातार आपके माध्यम से योजना चल रही है। हम आदरणीय राजनाथ जी को और देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी को धन्यवाद देना चाहते हैं। आज डबल इंजन की सरकार आपके आशीर्वाद से बना। कल तक गरीबों के कल्याण में जब महागठबंधन की सरकार थी, चीजों को अटकाना, भटकाना और फंसाना ये काम हो रहा था। आपने आयुष्मान भारत पूरे देश के लिए दिया था, लेकिन इसकी शुरुआत जब हम लोगों ने दो हज़ार बीस इक्कीस में किया तो बीच के कालखंड में इसको मात्र तिरासी लाख पर रोक दिया गया था। लेकिन जब प्रधानमंत्री ने तय कर दिया कि इस देश में कोरोना काल में कोई गरीब भूखा नहीं सोएगा और पांच पांच किलो का अनाज दिया जाएगा प्रत्येक व्यक्ति को, उसी तरह डबल इंजन की सरकार जब आपके आशीर्वाद से बना तो bihar के लोकतंत्र में अनोखा उदाहरण पेश हुआ। मात्र पंद्रह दिनों में दो करोड़ लोगों को आयुष्मान भारत bihar और भारत के नरेंद्र मोदी के कृपा से देने का काम किया गया। और हम लोग आश्वस्त हैं, जिस तरह मोदी जी की गारंटी है और मोदी जी की गारंटी में स्पष्ट है कोई भ्रष्टाचारी नहीं बचेगा। और आजकल भ्रष्टाचारी लोग क्या कर रहे हैं, जब सावन का महीना चल रहा था तो उनके चार्जशीटेड पिताजी जो bihar को लूट कर सत्ता में बैठे थे वो मटन खा रहे थे, और आजकल उनका बेटा जो चार्जशीटेड है आजकल वो हेलीकॉप्टर में मछली खा रहा है नवरात्रा में। अब समझिए सनातन विरोधी कैसे है। अरे हम लोग तो ये समझते थे कि लालू प्रसाद जी का परिवार न मटन खाने वाला है न मछली खाने वाला है, ये तो चारा खाने वाला था, ये मछली और मटन पे कैसे आ गया। इसलिए साथियों आप लोगों को तय करना है, उन्नीस तारीख को एक एक वोट हेलीकॉप्टर छाप पर देकर यहां से अरुण भारती जी को जिताइएगा। जैसे ही चुनाव जिताइएगा वैसे ही देश में यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बन जाएंगे साथियों। और मोदी जी की गारंटी स्पष्ट है साथियों, मोदी जी ने कहा है भ्रष्टाचारियों को छोड़ेंगे नहीं। हम लोगों को भी राजनाथ जी का आदरणीय, नड्डा जी का आदरणीय, प्रधानमंत्री जी का जब आशीर्वाद मिला और हम लोगों ने डबल इंजन की सरकार बनाई साथियों। एक एकदम स्पष्ट रहिए, नौजवानों को गुमराह करने का प्रयास किया जा रहा है। लालू प्रसाद जी जब दो उन्नीस सौ नब्बे से लेकर दो हज़ार पांच तक मुख्यमंत्री रहे तो चारा खाए और नौकरी कितना दिया? पंचानवे हजार लोगों को पंद्रह साल में नौकरी दिया। दो हज़ार बीस दो हज़ार पांच से लेकर दो हज़ार बीस तक आपने nitish kumar जी को, एनडीए को सरकार दिया तो साढ़े सात लाख लोगों को नौकरी दिया साथियों। और आज कमिटमेंट है हमारा दो हज़ार बीस से दो हज़ार पच्चीस के बीच में, जब दो हज़ार पच्चीस में आपके हम मत वोट मांगने आएंगे, आपको एकदम आश्वस्त करते हैं दस लाख सरकारी नौकरी एक एक नौजवान को मिलने का काम किया जाए। और ये गारंटी है साथियों, क्योंकि हम लोग तो भ्रष्टाचार के ऊपर जिस तरह मोदी जी का कार्रवाई चल रहा तो ये लोग तिलमिला जाते हैं। अब तो bihar ने भी कानून बना दिया, ये जो बालू माफिया, शराब माफिया और जमीन माफिया एकदम।